Hello students, this is doctor Himanshu Ojha, आपका अपना College kaka. तो भाई सबसे पहले तो अगर आपने थंबनेल पढ़ा है, क्या कोर रैंक चाहिए इस साल मेडिकल कॉलेज, वो भी Government Medical College में जाने के लिए। पहली बात उन लोगों को बता दूं जो बहुत जल्दी जज करने लग जाते हैं। जैसे हम देखते हैं इस तरह के कभी वीडियो होते हैं, इस समय पे होते हैं, तो बच्चों के कमेंट्स आना स्टार्ट हो जाते हैं, लोगों के कमेंट्स आना शुरू हो जाते हैं कि अभी इसकी क्या ज़रूरत है, अभी से हम डिस्ट्रैक्ट हो जाएंगे। हम ऐसी कोई बात नहीं कर रहे हैं, आपको समझना है, हम सारे पॉइंट्स पे बात कर रहे हैं। वेरी फर्स्ट, जब हम बात करते हैं कि कट ऑफ क्या जाएगी, अगर हम ये बोलते हैं कट ऑफ, क्योंकि देखो कट ऑफ का मतलब आपको समझ में आना चाहिए, कट ऑफ है क्या। कट ऑफ है कि कितने मार्क्स पर गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा। पहली बात तो अपने को कट ऑफ का मतलब ही नहीं पता होता है। कट ऑफ का मतलब है वो स्टूडेंट्स जिन्हें, मतलब स्टूडेंट्स मैंने इसलिए बोला, respective category, general, OBC, EWS, SC, ST, सभी कैटेगरी में वो स्टूडेंट जिसे लास्ट गवर्नमेंट कॉलेज मिला है, उसके बाद वाले रैंक को गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिला, उसे हम कह देते हैं कट ऑफ। यह है कट ऑफ का मतलब। अब बच्चों की क्वेरी आनी शुरू हो चुकी है कि सर क्या सेफ स्कोर है neet 2024 के लिए गवर्नमेंट कॉलेज लाने के लिए। उसी पे हमने ये वीडियो बनाया है। जो बच्चे नए हैं, जो लोग नए हैं इस चैनल पे, Subscribe कर सकते हैं आप, जिससे अभी से लेके लास्ट राउंड काउंसलिंग का पूरा साल हम आपके साथ बने रहेंगे, आपको वीडियोस मिलते रहेंगे, नोटिफिकेशंस वगैरह वीडियो की चाहिए। Telegram चैनल का जो डिटेल है वो आपको नीचे दिया हुआ है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां से Telegram ज्वाइन कर सकते हैं हमारा, तो वो भी वहां पे आपको मिलते रहेगा जो जो वीडियो आ रहा है उसके बारे में। अब देखिए, जब हम 2024 की बात कर रहे हैं, आपको सबसे पहले ये ध्यान होना चाहिए कि क्या सेफ स्कोर है, safe score for government college, for government college. This actually decides by some kind of factors. वो फैक्टर्स क्या हैं भाई? तो मैं आपसे ये कहूंगा कि कुछ फैक्टर होते हैं, जैसे कि इस बार का पेपर का लेवल कैसा है, पेपर का लेवल, यहां हम डिफिकल्टी लेवल की बात कर रहे हैं, ठीक है, डिफिकल्टी लेवल की बात कर रहे हैं। अब पेपर लेवल से क्या होता है, अगर पेपर इजी है तो कट ऑफ की चांसेस ज्यादा होती हैं, क्योंकि ज्यादा बच्चे एक पर्टिकुलर मार्क्स तक पहुंच जाएंगे, तो हम कहते हैं ऐसा। अगर पेपर टफ है तो क्या होता है कि कट ऑफ डाउन हो जाती है। अब अगर हम पिछले कुछ सालों के ट्रेंड को देखें तो जो कट ऑफ है वो बढ़ती जा रही है। बढ़ने का रीजन है कि जो पेपर आता है वो एनसीईआरटी बेस्ड है, एनसीईआरटी की लाइन से होता है, डायरेक्ट कट टू कट हम कह सकते हैं लाइन से मिल जाता है, तो इजी होता है। हालांकि एक चीज अगर देखें तो हर साल कुछ टाइप ऑफ क्वेश्चन जैसे स्टेटमेंट वाले बढ़ गए, असर्शन रीजन टाइप ऐड हो गए, तो कुछ चीजों को ऐड करके क्वेश्चन का जो लेवल है, पेपर का लेवल, उसे थोड़ा बैलेंस करने की कोशिश की गई है। देखते हैं इस साल इस तरह के नए एक्सपेरिमेंट्स अगर होते हैं, थोड़ा टफ बनाया जाता है, कुछ अच्छे क्वेश्चन, सोचने वाले रीजनिंग क्वेश्चन जिनको हम कहते हैं, जहां थोड़ा दिमाग लगाया जाए, ऐसे क्वेश्चन ऐड किए तो डिफिकल्टी लेवल थोड़ा बढ़ जाता है, उससे कट ऑफ पिछले साल से थोड़ी कम रहती है, अदरवाइज बढ़ने की चांस है। और हम साल हर साल ये देख रहे हैं कि कट ऑफ बढ़ती जा रही है। तो है पहली बात। दूसरा कौन सा फैक्टर है, तो भाई सेकंड फैक्टर का नाम है number of students. Number of students अगर हम देखें हर साल ये भी बढ़ते जा रहे हैं नीट में। अभी हम पिछले कुछ सालों का ट्रेंड देखें तो हर साल नीट में बच्चों का नंबर बढ़ रहा है। पहले जहां 15 लाख था, 18 लाख हुआ, 20-21 लाख तक पहुंच गया, हर साल बढ़ रहा है, तो ये भी इंक्रीज हो रहा है। अब इसमें से कितने बच्चे ऐसे हैं जो ड्रॉपर्स हैं, बात को समझिएगा थोड़ा सा। अगर बच्चा ड्रॉप कर रहा है, सेकंड ड्रॉप है उसका, थर्ड ड्रॉप है उसका, तो उसको चीजें याद होने लग जाएंगी, उसे एनसीईआरटी देखते ही, क्वेश्चंस देखते ही समझ में आया था इसका आंसर ये है, वो याद होने लग जाती है, रटने लग जाती है, हम ये कह सकते हैं। अगर ज्यादा नंबर ऑफ ड्रॉपर स्टूडेंट है जो थर्ड ड्रॉप ले रहे हैं, सेकंड ड्रॉप ले रहे हैं, तो उनके मार्क्स ज्यादा आने की चांसेस है। इन इस केस में if the level of paper is quite easy, तो हम कहते हैं कि ये बच्चे जो ड्रॉपर्स हैं ज्यादा, वो अच्छा स्कोर कर पाते हैं। अगर पेपर टफ होता है तो हमने ये देखा है कि जो बच्चा ट्वेल्थ के साथ फ्रेशर है या फर्स्ट ड्रॉप है वो अच्छा कर पाता है। क्यों? क्योंकि वो चीजों को एनालाइज करता है। जो सेकंड ड्रॉप में आ गया, थर्ड ड्रॉप में आ गया, वो एनालाइज ज्यादा नहीं करेगा, उसको याद है कि ये सब चीजें ऐसी है, ये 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 ये। तो हमने जो चीजें बताई है ये प्रैक्टिकल अप्रोच पे बात कर रहे हैं, हम एवं ही हवा में बात नहीं कर रहे। जो सेफ स्कोर रहता है, पेपर का लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है, number of student, number of dropper. अब ये बातें आज के दिन किसी को नहीं पता। <clears throat> सबसे पहली चीज, अलग अलग तरह के लोग आते हैं, वीडियो भी बनाते हैं, सब कुछ है, लेकिन मैं आपको कहूंगा आज के दिन आपको यह नहीं पता कि पेपर का लेवल कैसे रहने वाला है। इसलिए नीट वाले दिन तक हम ये सोचना बंद कर दें कि ये पर्टिकुलर स्कोर पे अगर हम आ गए तो हमारा सिलेक्शन हो जाएगा।
हमें क्या करना है, हमें अपना बेस्ट दे के आना है उस दिन। वो बेस्ट कुछ भी हो सकता है, हो सकता है कुछ क्वेश्चंस है जो हमको नहीं आते, हमें उसे छोड़ना पड़ेगा। हम अननेसेसरीली नेगेटिव करके गलती कर दें। सपोज फॉर एन एग्जाम्पल, एक बच्चा है, उसने लास्ट में नीट वाले दिन बैठ करके कैलकुलेट किया, उसको लग रहा है कि मेरा जो स्कोर है वो 600 पहुंच जाएगा, <clears throat> 600 पहुंच जाएगा, लेकिन कट ऑफ 610 जाती है। ऐसा सोच के बच्चे ने क्या किया, तीन चार क्वेश्चन एक्स्ट्रा कर दिए लास्ट में, जो उसे आधे अधूरे आ रहे थे, जिसको लग रहा था कि इसका आंसर बी हो सकता है, सी हो सकता है, उसने टिक लगा दिया और वो क्वेश्चंस गलत हो गए। कट ऑफ इस बार सपोज करिए, मैं एग्जांपल ले रहा हूं, सपोज कट ऑफ पहुंच गई 598। अब अगर 598 कट ऑफ है तो 600 वाले को तो गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाना चाहिए था, लेकिन क्योंकि उसने लास्ट में तीन चार क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर दिए ज्यादा, और उस वजह से क्योंकि वो क्वेश्चन उसको अच्छे से नहीं आते थे, नेगेटिव चले गए, उसका स्कोर रह गया 580। 600 तो उसका था ही, 580 इसलिए रह गया क्योंकि उसने सोचा कि कट ऑफ इतनी जाती है। तो पहले से हमें प्रिडिक्ट नहीं करना है कि कट ऑफ इतनी जाएगी। मैं आपको फिर बोल रहा हूं, कट ऑफ ज्यादा भी हो सकती है, कम भी हो सकती है, ये फैक्टर्स अफेक्ट कर रहे हैं। हालांकि हम पिछले सालों की बात करें तो बढ़ी ही है, लेकिन हमें उस दिन कितना आ रहा है हमें उस पर काम करना है, ना कि अननेसेसरीली हम वो क्वेश्चन करके आ जाएं जो हमें नहीं आते। <clears throat> इस पे हमें ध्यान देना है। दूसरी बात, अगर आप कट ऑफ प्रिडिक्ट नहीं करेंगे तो आप बेटर कर पाएंगे। प्रिडिक्ट करने पे क्या होता है, हम नैरो हो जाते हैं, हमारे दिमाग में बस जाता है कि हमें तो 600 नंबर लाने। क्यों 600? मैं कहता हूं 720 लाइए ना, 720 की तैयारी करिए, एटलीस्ट 100% का सोचेंगे तो जाके 99% आएंगे, 98% आएंगे। एनर्जी कुछ तो वेस्ट भी होती है ना, पर हम सोचते ही 90% है तो क्या होगा, और कम पे आते हैं। तो जब आप सोचोगे ही कम तो उससे कम पे जाओगे, ज्यादा पे नहीं। इसलिए हमेशा अपना बेस्ट, आप तो ये सोचिए कि 720 हमें लाने हैं। वाई, क्यों हम कट ऑफ के पीछे पड़े हैं, क्यों हम सोच रहे हैं उस दिन तक, नीट तक। नीट हो जाता है, उसके बाद ये सारी बातें ओके है कि भाई 720 नहीं आए हमारे, 600 रह गए, 610 रह गए, 620 रह गए, हमारा होगा नहीं होगा, ये सारी बातें तब की है। <clears throat> हम अभी आपने देखा तो हमारी पेड काउंसलिंग सर्विसेज हमने स्टार्ट कर दी है। हम बच्चों को कहते हैं कि जो बच्चे यूट्यूब पे हमारा फ्री सेशन देखते हैं, काउंसलिंग सीखते हैं, उन्हें फ्री में खुद से आती है, काउंसलिंग कर सकते हैं, उन्हें पैसे देने की जरूरत नहीं है। वो लोग जो समझते हैं, पेरेंट्स होते हैं कि नहीं हम नहीं जानते ये सब प्रोसेस, डॉक्टर्स भी मेरे साथ हर साल बहुत सारे जुड़ते हैं, जिनको लगता है कि उस समय उनके समय में डिफरेंट प्रोसेस होता था, अब डिफरेंट होने लग गया है, वो नहीं जानते, उन्हें कई जगह पे हेल्प चाहिए, तो हमारी पेड काउंसलिंग लेते हैं। तो अगर आपके पास वो पैसा है पेड काउंसलिंग को देने के लिए तो आप दीजिए, मैं हमेशा कहता हूं जरूरत नहीं है, फ्री में आप देखिए। हमारा Telegram चैनल भी ज्वाइन करके रखिए, टाइम टू टाइम वीडियोस आएंगे, हम उस पर डाल देते हैं कौन सा वीडियो आ रहा है, आप देखिए, खुद से करिए काउंसलिंग। हमने तो काउंसलिंग की शुरुआत इसलिए की थी कि लोगों को सिखा पाए पूरे इंडिया को काउंसलिंग करते कैसे।
फिलहाल जो पेड काउंसलिंग में बच्चे हैं हम उनको गाइड भी कर रहे हैं, जो बच्चे एनरोल हो गए हम उनको नीट वाले दिन तक मेंटोर भी करते हैं। mbbs स्टूडेंट्स जो परस्यूइंग है, mbbs कर रहे हैं या करके बाहर आ गए, वो उनसे बात करते हैं, उनसे डेली मंगाते हैं कि उन्होंने आज क्या किया, स्टूडेंट ने कल क्या करेगा, आज क्या अचीव किया, आज क्या रिग्रेट किया, जिसको हम डी डब्ल्यू ए आर द्वार कहते हैं। What I did, what I will, what I will achieve and what I regret. तो ये ये चीजें हम जो है वो बच्चे को इसलिए करवाते हैं जिससे हम चाहते हैं कि उसके स्कोर में हम थोड़ा कंट्रीब्यूट कर पाए, वो और अच्छा स्कोर ला पाए। और लास्ट राउंड तक काउंसलिंग में भी हेल्प कर रहे हैं उसी पैकेज में। तो बात है कि अगर हम 720 सोचेंगे नहीं तो ला नहीं सकते, तो ये हमको करनी पड़ेगी। इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको बता भी दूंगा कैसे हमारे साथ जुड़ सकते हैं या काउंसलिंग ले सकते हैं। फिलहाल बात हम कर रहे हैं कट ऑफ पे। अब ये सब के बाद जो बच्चे ये पूछते हैं कि लास्ट ईयर क्या गई थी, हमको वो ही जान लेते, कोई बात नहीं, वो तो आपको जानना ही चाहिए कि लास्ट ईयर क्या कट ऑफ गई थी। मैंने फिर कहा इससे प्रिडिक्ट मत करने लग जाना कि लास्ट ईयर तो ये गई थी तो इस बार ये जाएगी, पेपर हार्ड हो गया नीचे हो जाएगी। आपको अपना बेस्ट देके आना है, हंड्रेड परसेंट देके आना है। अब अगर मैं लास्ट ईयर की बात करूं तो ऑल इंडिया काउंसलिंग, मैं फिर बोल देता हूं, this is all India counselling. All India counselling क्या होती है जी? तो ऑल इंडिया काउंसलिंग 15% सीट्स के लिए होती है, रिमेनिंग 85% सीट्स के लिए जो है वो स्टेट काउंसलिंग होती है। सब चीजें हमने काउंसलिंग के वीडियोस में बताए हुए हैं। पेड काउंसलिंग में बच्चों को हम पूरा गाइड करते हैं, खुद से प्रेफरेंसेस बना करके देते हैं कॉलेजेस की। गवर्नमेंट कॉलेज 2023 में, this is 2023 cut off, all India counselling की है ये। तो जनरल जिसका रैंक 23,674 रहा था, ऑल इंडिया रैंक है ये, उस पे स्कोर रहा था 610। ये इसलिए जानना जरूरी है क्योंकि आज अभी अपन जब नीट की बात कर रहे हैं, एग्जाम आपने दिया नहीं है तो रैंक तो आपको नहीं पता, बट स्कोर तो पता है। लेकिन मैं फिर कहता हूं इसका मतलब ये नहीं है कि 610 गया था तो इस बार 620 जाएगा, 615 जाएगा, 610 ही रह जाएगा। स्कोर कई सारे फैक्टर्स हमने बात की, उन पर डिपेंड करता है। आप अपना बेस्ट दे के आओ, हो सकता है आपका बेस्ट 605 ही आए, कोई बात नहीं, हो सकता है 605 आए, पेपर टफ था, कट ऑफ 600 पहुंच जाए। ऐसा नहीं करना कि हम कैलकुलेट करके उस समय गलती कर दें, वो मत करना बिल्कुल भी। आपको जो आता है बेस्ट करके आओ। ये रहा था जनरल का, ओबीसी का 23,675 ऑल इंडिया रैंक था, जरा डिफरेंस नहीं था, 610 सेम स्कोर था क्योंकि एक एक स्कोर पे हजार हजार बच्चे बैठे होते हैं, है ना। ऐसे ही 25,000 रैंक ईडब्ल्यूएस पे गया था, 607 ऑल इंडिया रैंक तक। एससी में 1,29,000 रैंक तक, और स्कोर देखे तो 480 तक, 1,70,000 रैंक तक, 445, 445 स्कोर एसटी का गया था। अब सेफ साइड क्या होता है, इससे आप 20 नंबर ऊपर का सोचो ना। मैंने तो आपको कहा है आपको 720 आउट ऑफ 720 ही लाने हैं, उस पर काम करो, उस पर मेहनत करो।
हमेशा पॉजिटिव सोचो, फिर भी कम हो जाते हैं, हम 20-20 नंबर तो ऐड करके चले ही। हमें ये सोचना है अगर हम जनरल हैं 630 से कम नहीं लाने, कोशिश। और वो कम का मतलब ये नहीं है आपको अपना पूरा देना है, उस दिन देखते हैं। ये तो अभी से तैयारी की है कि हमें तैयारी इतने की करनी है, कुछ कम रह जाए तो ठीक है, 630 640 आ गए, सिलेक्शन कंफर्म हो जाएगा, 620 आ गए, मुझे तो लगता है सिलेक्शन हो जाएगा। अब डिपेंड करता है उस दिन कैसा पेपर आता है, कितने लोग बैठे थे, सारी चीजें बात की बात है। जल्दबाजी में उस दिन गलती मत कर लेना, अपना पहले से कुछ सोच के गए उसकी वजह से, सोच के तो यही जाना है बस। ओबीसी वालों को भी यही सोचना है, ईडब्ल्यूएस को भी यही कि हाँ अपन को 625 630 के ऊपर लेके आना है और उतनी मेहनत करो। एससी 500 प्लस एसटी लगभग 460 470 प्लस लेके आने। अब ये बात है ऑल इंडिया की। जब हम स्टेट काउंसलिंग की बात करते हैं, स्टेट स्टेट में भी डिफरेंस आता है। जब हम बात करते हैं राजस्थान की, दिल्ली की कट ऑफ आई जाती है, ऑल इंडिया से भी ज्यादा चल जाती है। यानी ऑल इंडिया में जहां 610 पे हो गया, 615 पे भी नहीं हुआ राजस्थान में, दिल्ली में 617 से ऊपर निकल गया, तो ऐसा होता है। यूपी की बात करें लगभग ऑल इंडिया के बराबर बराबर जाता है। महाराष्ट्र और वेस्ट बंगाल की बात करें 20 नंबर कम मान लो, 610 है तो 585 से 590 पे हो गया और लगभग 20 नंबर का डिफरेंस रहता है। अगर हम बात करें एमपी, 40 नंबर कम कर दो, यानी 560 570 पे हो जाता है, आपको 580 तक सोच के चलना है, मतलब सोचना तो हमें को इससे ज्यादा ही पड़ेगा ना, इसलिए तो ये भी पता होना चाहिए। ऐसे ही अलग अलग स्टेट्स की काउंसलिंग, छत्तीसगढ़ में हम 560 को भी इजीली 550 को क्रॉस करते मिल जाता है, तो लगभग 50-60 नंबर का डिफरेंस आ जाता है ऑल इंडिया से छत्तीसगढ़ का। तो ऐसे सारे स्टेट्स की काउंसलिंग होती है, सबकी अलग अलग काउंसलिंग होती है, सबके लिए अलग अलग फॉर्म भरने पड़ते हैं, आपको मिस नहीं करना होता, सारी चीजें पता होनी चाहिए, प्रेफरेंस लिस्ट प्रॉपर होनी चाहिए। इतने सारे कॉलेज ऑल इंडिया में होते हैं, प्रेफरेंस लिस्ट गलत हो गई, कई बार अच्छे नंबर लाके भी खराब कॉलेज मिलता है, कई बार नंबर उतने अच्छे नहीं होते लेकिन बहुत अच्छे कॉलेज मिल जाते हैं, जैसे हमारे साथ कई बच्चों को मिला है। तो वो चीजें सीखनी पड़ेगी। उसके लिए मैंने कहा है आपको हमारे वीडियोज हैं, सीखिए, खुद से सीखिए, अच्छी बात है। नहीं सीख पाए तो हमारे पेड काउंसलिंग होती है, व्हाट्सएप नंबर आपको नीचे नजर आ रहा है 7230005333, इस पे व्हाट्सएप करिए, लिखिए NEET paid counselling, हम एक ब्रोशर भेज देंगे। पसंद आए तो हमारे साथ आप जुड़े, नहीं पसंद आए तो मैंने कहा है वीडियो तो हम बनाएंगे, फ्री में बनाएंगे। आप Telegram चैनल जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है उसको ज्वाइन कर लेना, वीडियो आते रहेंगे, उस पर आता जाएगा। कई बार आपसे यूट्यूब पे वीडियो मिस हो जाए तो Telegram पे आ जाएगा, आप उससे देख लेना। मतलब जुड़े रह सकते हो आप, खुद से सीख सकते हो, काउंसलिंग फ्री में करवा सकते हो। मैंने तो हमेशा कहा है यही करना है, सीखना है। लेकिन पे कर, करने वाली स्थिति में होते हैं, पैसा है, लगता है कि नहीं हमको किसी की सर्विसेज चाहिए, तो आज इंडिया में 1 लाख 2 लाख 3 लाख रुपए लोग केवल काउंसलिंग के लेते हैं और उनकी सर्विसेज स्टार्ट होती है नीट के बाद। हमने नीट की पेड काउंसलिंग की सर्विसेज स्टार्ट कर दी। क्यों कर दी? जिससे हम मेंटोर कर सके बच्चों को, अभी से नीट के लिए मेंटोर कर सके, रेगुलरली चेक करें वो क्या कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, जिससे हमारी वजह से उनके 50-60 नंबर बढ़ जाते हैं। तो इससे बढ़िया बात नहीं हो सकती। फिर इस बीच में अलग अलग फॉर्म्स, नीट के अलावा जो जो फॉर्म्स आएंगे वो हम बता देंगे साथ साथ में कि ये फॉर्म है, भरवाएंगे उनको कैसे भरना है, भर करके एक डमी वीडियो बना करके भेज देंगे।
भरो भाई, आपसे कोई चीज़ मिस ना हो, सारी नोटिफिकेशन आपको मिलेगी। नीट का एग्जाम होते ही बता देंगे आपको क्या मिल सकता है क्या नहीं मिल सकता, उस पर काम करना शुरू कर देंगे। गवर्नमेंट कॉलेज है, प्राइवेट कॉलेज है, हमारी फीस जो है पेड काउंसलिंग की सात हज़ार पाँच सौ से लेकर पंद्रह हज़ार तक के बीच में चल रही है अभी, डिस्काउंट फिफ्टी परसेंट के ऑफर में। यानी इससे ज्यादा का तो हमारे पास में इस समय प्लान ही नहीं है, इसी बीच में हम लोग ले रहे हैं बस बच्चों से, जिसके अंदर अभी से लेके पूरे साल तक की सर्विस मिलेगी। पेड काउंसलिंग पूरी होगी, काउंसलिंग के आपको सिक्योरिटी वापस मिल पाए। कई बच्चों को दो दो लाख रुपए अटके हुए हैं, देख लीजिएगा अभी जाकर के, दो लाख रुपए प्राइवेट काउंसलिंग में भरे लेकिन काउंसलिंग में कोई मिस्टेक कर दी, दो लाख रुपए उनके वापस नहीं आएंगे। तो ये पंद्रह हजार रुपए देकर बच्चे अपने दो लाख चार लाख, क्योंकि अगर दो काउंसलिंग उन्होंने करवाई तो चार लाख रुपए जमा करने पड़ते हैं अगर प्राइवेट के लिए किए। गवर्नमेंट के लिए किए तो तीस से चालीस हजार रुपए लग जाते हैं उनके दो काउंसलिंग में, जैसे यूपी में तीस हजार, ऑल इंडिया में दस हजार, चालीस हजार रुपए। तो वापस भी आए, उसके लिए हम आपको टाइम टू टाइम बताते हैं कि आप कहाँ गलती कर सकते हैं, कौन से स्टेप पे हमको क्या करना है, डिस्कस करते रहते हैं बच्चों से। लास्ट राउंड तक काम आते हैं, उसके बाद काउंसलिंग का जो रिफंड आता है गवर्नमेंट से, उस तक हम आपको साथ देते हैं, एक साल पूरा आपके साथ रहते हैं। ये इसके लिए आप व्हाट्सएप नंबर है उस पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट है W W W dot college kaka dot com, उस पर आप जा सकते हैं, वहां पे से आप परचेज कर सकते हैं हमारे प्लान को, ब्रोशर में भी दिया होता है। ऐप से भी आप परचेज कर सकते हैं, NEETkakaJEE का जो ऐप है। और जो जब हम काउंसलिंग की बात कर रहे हैं, जब हम व्हाट्सएप पे और आपको वेबसाइट की बात कर रहे हैं, वेबसाइट पे फ्रीली हमने कॉलेजेस के भी इंफॉर्मेशंस डाल दी हैं, अपलोड कर दी हैं, तो वहां से आपको डिफरेंट कॉलेजेस की भी कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिल जाती है। इस बार हम कुछ भी नहीं छोड़ रहे हैं। अब्रॉड काउंसलिंग में भी हमारी पूरी एक टीम है जो काम करती है। अगर आपको अब्रॉड में एडमिशन लेना है, कई बच्चे रशिया, चाइना भी पहले जाते थे बहुत, यूक्रेन बहुत जाते थे, आजकल रशिया जाते हैं, फिलीपींस जाते हैं, जॉर्जिया जाते हैं, बांग्लादेश जाते हैं, नेपाल जाते हैं। तो जहां पर भी आपको एडमिशन चाहिए अब्रॉड में, उसके लिए भी हमारी टीम बैठी है। हालांकि हम हमेशा कहते हैं अच्छे नंबर लाओ, इंडिया में ही करो, लेकिन फिर भी कई बार बच्चों के पास में उतना पैसा नहीं है, प्राइवेट में इंडिया में अफोर्ड नहीं कर पाते, तब उनको जरूरत पड़ती है और उसके लिए अब हमारी अब्रॉड की काउंसलिंग की भी सर्विसेज है। तो जो भी आपको चाहिए आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, लिख सकते हैं व्हाट्सएप करके, आपको आंसर पूरा मिल जाएगा। कट ऑफ के लिए मैंने आपको ये कहा कि ये पिछले साल की रही थी, लेकिन आपको क्या करना है, इसे टारगेट करना है, पहले से प्रिडिक्ट नहीं करना है, नैरो नहीं हो जाना है, रुक नहीं जाना है। उस दिन भूल करके भी नीट वाले दिन ये नहीं करना है कि मेरे इतने नंबर बन रहे हैं और मैं इसी जगह रुक जाऊं, ऐसा मत करिएगा। कई बार ऐसी जगह आकर के बच्चा बाद में पछताता है कि मैं तो सही जगह था, मैंने जबरदस्ती कुछ गलती कर दी। इसके लिए सोचो, इसके लिए काम करो। नहीं हो पाए तो जो अपना बेस्ट है वो दो, चाहे उस दिन आपके सात सौ आए, छह सौ अस्सी आए, छह सौ दस रह जाए या पांच सौ सत्तर रह जाए, कोई बात नहीं। बाद की बात है कि क्या कट ऑफ रही, किसको लास्ट मिला, बट आपको अपना बेस्ट देके आना है। All the best for your NEET exam. Thank you.